Hey guys, good morning, welcome back to my channel. So आज है 12 अप्रैल 2024। तो आज हमारी राइड का दूसरा दिन है और आज हम जा रहे हैं Chhiktul. Chhiktul Fagu से अराउंड 240 किलोमीटर दूर है। तो आज हमें काफ़ी टाइम लगने वाला है पहुंचने में। और मैं आपको अभी यहाँ का व्यू दिखा देता हूँ फागू का। तो अभी बज रहे हैं 7, तो अभी व्यू देखो आप। ये है व्यू हमारी रूम की बालकनी से। यहाँ पर पूरे पूरे एप्पल ऑर्किड्स हैं। सो पूरे इतने पूरे एकदम bed of apple orchids. So बहुत ही अच्छा व्यू है हमारे बालकनी से। तो फिर फटाफट रेडी होते हैं, ब्रेकफास्ट करते हैं और फिर निकलते हैं यहाँ से।
सो गाइस, डे 2 की स्टार्ट हो चुकी है। हम माउंटेन व्यू होम स्टे में रहे थे, ये मैंने BNB से बुक करवाया था। हम निकल रहे हैं टुवर्ड्स Chhiktul. तो पेट्रोल हम Narkanda में भरवाएंगे। सो सामान लोड है, check check mobile wallet, let's go. ठीक है भैया, thank you. Trip पे रीसेट कर लिया था मैंने। ट्रिप भी को मैं रीसेट नहीं कर रहा because मुझे लास्ट में जानना है कि कितने टोटल किलोमीटर्स करे इस ट्रिप पे मैंने। सो स्टे अच्छा था होटल पे, बट एक दिक्कत ये थी कि सुबह लाइट चली गई और लकीली हमने रात को गीज़र ऑन किया था तो गर्म पानी था नहाने के लिए। अदरवाइज गर्म पानी होता नहीं because इनके पास पावर बैकअप इनका चल नहीं रहा था, वो जनरेटर ख़राब था जो भी था। तो चलो बच गए। सो अभी Narkanda यहाँ से 45 किलोमीटर दूर है और फिर वहीं से Chhiktul के लिए रोड जाती है। सो वहीं जा रहे हैं हम लोग। वेदर वाइज क्लियर स्काईज, थोड़ी सी धूप तेज़ है। Narkanda यहाँ से अराउंड 10-15 किलोमीटर और दूर है। मतियाना क्रॉस कर लिया हमने और हम लोग निकले थे वहाँ से कुछ अराउंड 9:45 के आसपास। तो अभी 20 ऑलमोस्ट 30 किलोमीटर्स हो गए हमारे। और Narkanda में जाके मैं फ्यूल अप करवाऊँगा, वहाँ एक पेट्रोल पंप है तो वहाँ से टैंक फुल करवाऊँगा मैं। सो देखते हैं कितनी एवरेज आई है। I am sure मतलब 34 के आसपास ही आई होगी, बट let's see. मतलब लास्ट फुल टैंक मेरा हुआ था दिल्ली में, तो उसके बाद देखते हैं क्या कितना होता है।
रोड ठीक है ज़्यादातर, बट कुछ कुछ पैचेस मतलब गड्ढे गड्ढे से हैं रोड्स में। अभी तक तो ठीक है, बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। रेंज दिखा रहा है 137 किलोमीटर्स, तो चल तो जाएगी। इसका फ्यूल गेज काफ़ी एक्यूरेट है जितना मुझे पता है। सो गाइस Narkanda पहुंच गए हम लोग, और यहाँ ये मंदिर पड़ता है, यहीं पर होटल हैं बहुत सारे, और ये लेफ़्ट में ये फेमस नेगी ढाबा पड़ता है। तो आगे जाके पेट्रोल पंप है, पेट्रोल भरवाते हैं वहाँ जाके। तो ये रोड जाती है टुवर्ड्स स्पीति वैली, और सीधे निकल जाओगे तो हाथू टेम्पल आता है आगे जाके, वहाँ देखिए पूरी स्नो कवर्ड रेंज। तो जी पेट्रोल भर गया है 12 लीटर, और हमने कर लिए हैं 426.3 किलोमीटर्स। माइलेज है ये 35 की। I think ठीक है, जिस हिसाब से हमने खींची भी है बाइक तीसरे दूसरे गियर में ही चढ़ाई के टाइम पे, तो I think decent enough. क्योंकि जोधपुर जाते टाइम हमें 34 के आसपास की माइलेज आई थी, और थोड़ी सी बेटर आई है यहाँ पे। तो अभी हम देखते हैं, वहाँ पूरे स्नो कवर्ड माउंटेन दिख रहे हैं, और Chhiktul यहाँ से अभी भी I think होगा इजीली 200 तो नहीं होगा, बट let's see. Chitkul होगा, हाँ मतलब 200 के आसपास ही होगा करेक्ट। तो आगे बढ़ते हैं, हवा काफ़ी ठंडी है, और हम लोग निकल गए पू की तरफ। तो अब ये रास्ता जाता है वांगटू, करचम, सब सांगला वांगला सब जगह, स्पीति वैली भी। और ये रास्ता रामपुर जाएगा। सुना है कि रामपुर की जो सड़क है थोड़ी ख़राब है, कुछ 20-25 किलोमीटर का स्ट्रेच ख़राब है बहुत, because last year जो फ्लड्स आए थे मनाली और वो सब बारिश वारिश हुई थी उस साइड, तो उसी का इफेक्ट यहाँ पर भी आया था बहुत ज़्यादा, मतलब उधर इधर भी काफ़ी बारिश हुई थी। तो होपफुली ज़्यादा टाइम ना लगे, तो क्विकली डिस्टेंस कवर करते हैं। अगर कहीं पर चाय की दुकान मिलती है वहाँ पर चाय भी पी लेंगे। तो otherwise bike is performing okay, I am really happy with it. Just that कि जब आप ढलान पे होते हो, जब बाइक चढ़ रही होती है तब जोर लगता है। जैसे मान लो फर्स्ट गियर सेकंड गियर में चढ़ानी पड़ती है, वो मैं बता रहा हूँ विद पिलियन एंड लगेज, तो इतना तो लगता ही लगता है दम इस बाइक में। अदरवाइज़ मैं तीसरे चौथे गियर में आराम से चला रहा हूँ बाइक, कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ पाँचवा गियर अभी तक नहीं लगा है।
So guys tea break हो चुका है, चाय पी ली, बिस्किट खा लिए। अब हम आगे निकल रहे हैं टुवर्ड्स Chhiktul. यहाँ से रामपुर कुछ अराउंड I think कुछ 40 किलोमीटर और होगा। So let's go. बस I am just hoping कि रोड ज़्यादा ख़राब ना हो आगे जाके, because मेरे एक फ्रेंड ने मुझे बताया कि रामपुर के आसपास कुछ 20 किलोमीटर 25 किलोमीटर का स्ट्रेच ख़राब है। यूजुअली जब हम बैड पैचेस से निकलते तो हमें लगता है कि डिस्टेंस, क्योंकि टाइम ज़्यादा लगता है ना बैड पैचेस को करने में, तो अगर 10 किलोमीटर का भी बैड पैच आपने करा तो ऐसा लगता है जैसे हमने कुछ 30-50 किलोमीटर का <laughs> बैड पैच कर लिया हो। हम लोग ऐसे पॉइंट पे आ गए जहाँ से अब जैसे मैं इस साइड पीछे की साइड से ऐसे आ रहा हूँ, तो अगर मैं सीधा निकल जाऊँगा टुवर्ड्स स्पीति वैली जाऊँगा, और अगर मैं लेफ्ट मुड़ जाऊँगा ये रोड ऐसे नीचे को जा रही है, ये जाती है टुवर्ड्स मनाली, तो वाया जलोरी पास। तो यहाँ से आप जा सकते हो अगर आपको मनाली जाना तो। तो ये वो जंक्शन है। अब चलते हैं आगे और डिस्टेंस कवर करते हैं फटाफट। धूप बहुत तेज़ है, गर्मी लग रही है, पर पता है जैसे धूप ढलेगी ना तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो जाएगा और फिर लगेगी ठंड कड़ाके वाली। ये देखो लेफ्ट में सतलुज रिवर बह रही है, अमेजिंग सीन्स। नहीं आती है फ्रॉम this place Shipki La से। सो शिपकिला चाइना बॉर्डर है, तो वहाँ से ये फ्लो होती है। और स्पीति रिवर जो स्पीति से आ रही है वो उस पर मर्ज करती है एट खाप विलेज। तो अभी बस चल रहे हैं, चल रहे हैं, 81 किलोमीटर हो गए हैं, अभी तो बहुत आगे जाना है। सो गाइस आ गया रामपुर। ये यूपी वाला रामपुर नहीं है, ये है हिमाचल वाला रामपुर जो आता है Narkanda के बाद। और रास्ता जितना मुझे याद है I think यही सीधा सीधा जाता है बिल्कुल, कि मुड़ना नहीं जाता। ये रही Himalayan Kaza brown with fully loaded luggage.
ये ऑफ रोडिंग स्टार्ट हो गई है, धूल मिट्टी और हाइनेस ऑफ रोडिंग करते हुए डिफ़िकल्टी नहीं हो रही चलाने में। रियर सस्पेंशन बहुत सॉफ्ट है तो आराम आराम से वो मतलब जो झटके वो ले रहा है, बट फ्रंट थोड़ा सा हार्ड है। ज़ांस्कर वांस्कर करा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, पता है ऑफ रोडिंग में क्या होता है। एकदम स्पीति वाली फील आ रही है इधर। भाई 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 अभी कितना लंबा है मुझे भी नहीं पता। लग गई नीचे गाड़ी, किन्नौर की वाइब आने लगी है। ऊंचे ऊंचे पहाड़, ड्राई ड्राई पहाड़ आने लगे हैं। अभी कुछ हमने कर लिया 126 किलोमीटर और अब I think बचा होगा कुछ अराउंड 100 के आसपास Chhiktul. और I think 2-2:30 बज रहे हैं अभी, 5-6 तो बज ही जाएंगे हमें पहुँचते पहुँचते लग रहा है मुझे। रोड अभी तक इतनी ख़राब नहीं आई है, बट let's see कि आगे कितनी ख़राब मिलती है। इतना तो पता है कि सांगला से Chhiktul की रोड तो ख़राब है बहुत। वो कितने भी साल में दो बार जा चुका हूँ उस जगह पे, वो दोनों टाइम ख़राब मिली है मुझे। तो इस बारे में मुझे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं है, क्योंकि वो जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा लैंडस्लाइड प्रोन है, तो BRO वाले उस रोड को कितना ज़्यादा मेंटेन नहीं कर पाते। Highness is performing good, mileage भी ठीक ठीक दे रही है, तो ठीक है। अब मैं मान लो कि जैसे कल मैंने फुल टैंक में मतलब 423 किलोमीटर कर लिए थे ऑलमोस्ट, जिसमें फिर मैंने फुल टैंक करवाया, जिसमें स्टिल एक बार बचा हुआ था। तो I think mileage ठीक है पिलियन और मतलब लगेज के हिसाब से। अगर मैं सोलो जा रहा था तो शायद हो सकता था और ज़्यादा माइलेज मिलती मुझे, क्योंकि फिर इंजन पे लोड कम होता है। ये आ गया किन्नौर का गेटवे। सो ये एक बहुत बहुत फेमस पॉइंट है, यहाँ पर मैंने काफ़ी फ़ोटो खिंचाई है यहाँ पर, तो एक बार रुक जाते हैं, यहाँ पर फ़ोटो खिंचवा देते हैं। Welcome to Kinnaur valley. Distance अभी भी काफ़ी बचा हुआ है, कम से कम 80 के आसपास करने और हमें भी, और 3 ऑलरेडी बच चुके हैं। ये देखो, it's like a roof. Off road ऐसी हो कि कभी ख़त्म ही ना हो। जो लोग स्पीति की तरफ आ रहे हैं, रामपुर के बाद बहुत ही ख़राब रोड है, मतलब एक घंटे में आप मुश्किल से 15 किलोमीटर कर पाओगे। मतलब सारे पैचेस ऐसे नहीं है, बट मेजर पैचेस ख़राब हैं। और मतलब ऐसे भी है कि मतलब रोड टूटी हुई है, ये भी नहीं कि कच्चा रास्ता है, कहीं के रोड टूटी हुई है, कुछ कुछ जगह पर कच्चे रास्ते हैं, तो टाइम लगेगा करने में। तो वांगटू आने वाला है और वांगटू यहाँ से 3 किलोमीटर है।
लगा पांचवा गियर, भाई मज़ा ही आ गया, बट वो ढलान पे लगा है, अभी दोबारा गियर डाउन करना पड़ेगा। 5 बजे के आसपास हमने लंच किया है, एक तरह से अर्ली डिनर ही बोल लो। और अब हम निकल रहे हैं टुवर्ड्स Chhiktul. Chhiktul अभी भी यहाँ से कम से कम होगा 50 किलोमीटर, होपफुली 8 बजे तक तो पहुँच ही जाएंगे। तो गाइस ये वो पॉइंट आ गया है जहाँ से अगर हम सीधा चले जाएंगे तो टुवर्ड्स स्पीति वैली चले जाएंगे, और हमें मुड़ना है राइट टुवर्ड्स Chhiktul. अब ब्रिज क्रॉस करने के बाद फिर लेफ्ट लेना है टुवर्ड्स सांगला। सांगला यहाँ से कुछ 18 किलोमीटर दूर है। तो हम लोग सांगला वाली रोड पे चल गए हैं। अब सांगला यहाँ से कुछ है 16 किलोमीटर और रक्चम है अराउंड 29 और Chhiktul होगा अराउंड 40 के आसपास। तो ये स्टेटस है। और रोड तो मतलब ठीक है, मतलब उस हिसाब से लग रहा है मुझे ठीक है जिस हिसाब से मैं सोच रहा था। एक्सपेक्टेशन ये थी कि भाई रोड बहुत ख़राब हो गई, बट ठीक है, मतलब on an average I can do easily at least 15 kilometre an hour. नहीं तो भाई वो तो पहले तो रोड बहुत ख़राब थी बीच में तो। हाँ, सांगला की रोड है ये, और एज ऑलवेज पतली पतली सी रोड एकदम, चौड़ी तो हुई नहीं है। अभी कुछ 2-3 किलोमीटर पहले हमारे जस्ट सामने आके एक पत्थर गिरा, ज़्यादा बड़ा नहीं था बट इतना बड़ा था कि काफ़ी डैमेज कर सकता था, बस हम बच गए। पता नहीं अब मैं उसको लक कहूँ जो कहूँ, पर हम बच गए बस। तो इसलिए ऐसी जगहों पे रोक के फ़ोटो खींचना तो बहुत ही डेंजरस होता है, तो जितना जल्दी हो सके निकल जाओ यहाँ से। व्यूज़ देखो, Chhiktul यहाँ से कुछ अभी भी 30 किलोमीटर है, तो धीरे धीरे चल रहे हैं, अब पहुँच जाएंगे लगता है। I think अभी 6 बज रहे हैं तो 8 बजे तक तो पहुँच जाना चाहिए, 2 घंटे तो लगेंगे, ख़राब रोड है ना बहुत ज़्यादा। तो भाई क्या व्यू है Sangla Valley का, नेक्स्ट लेवल।
बर्फ़ के पहाड़ साइड में और टूटी हुई रोड, honda highness की बैंड बजी पड़ी। <laughs> पावर मांग रही है भाई, पावर ही नहीं है। खींच पूरा थ्रॉटल खोल दो, चढ़ती नहीं गाड़ी। बड़ी मुश्किल चढ़ाई है भाई, first second first second first second करते करते। अब राइट साइड में सनसेट हो रहा है और Chhiktul यहाँ 24 किलोमीटर है। मुझे बस राइड होती है ना, अंधेरे में नहीं करनी, तो जंगल वाला रूट है बिल्कुल, वो बहुत खतरनाक है भाई। हमने रक्चम क्रॉस कर लिया है और Chhiktul यहाँ से अभी भी 10 किलो 11 किलोमीटर और होगा। और अभी हम एकदम घने जंगल में घुस गए हैं और रात होने वाली है, ऑलमोस्ट it's dark. सो लगेगा I think 1 घंटा मैक्स, जिस हिसाब से रोड की कंडीशन है। आज तो भाई हालत ख़राब हो गई बस। अब तो बस मन कर रहा है बेड मिल जाए लेट जाऊं। मेरी हालत और पिलियन की हालत बिल्कुल ख़राब है, थोड़ा बहुत डर भी लग रहा है <laughs> क्योंकि अंधेरा जंगल है ना, तो पहले कभी मतलब इतने अंधेरे में Chhiktul नहीं आए हम लोग, तो आज थोड़ी मेरे से मिसकैलकुलेशन हो गई थी, गलती मेरी है, पर ठीक है, होता है। हाँ रोड तो भाई बहुत ख़राब है, मतलब मैं पिछली 2 बार आ चुका हूँ, उससे ज़्यादा ख़राब है इस बार तो रोड। हाँ चलो देखते हैं बैटरी कब तक चलती है। ठंड में तो गोप्रो की बैटरी डाउन हो ही जाती है। Recording start, pitch dark, 2 kilometre to Chhitkul, extremely cold. हाँ एकदम अंधेरा हो चुका है और बस हाइनेस की स्टॉक लाइट के भरोसे चल रहे हैं। Chhiktul यहाँ से कुछ 2 किलोमीटर है, तो अब तो पहुँच ही गए ऑलमोस्ट, बट वही है कि 2 किलोमीटर कवर करने में ही लंका लग जाती है।
सो गाइस हम लोग Chhiktul हॉस्टल पहुंच गए हैं। हालत बहुत ख़राब हो चुकी है और एकदम बुरा हाल हो चुका है। और मैं आपको अभी अपना रूम दिखा देता हूँ। ये है हॉस्टल Chhiktul का प्राइवेट रूम और ये ऐसा बेड अरेंजमेंट है। यहाँ पर कुछ कुछ पेंटिंग्स लगी हैं और यहाँ पर जाके लेफ्ट में वॉशरूम है, वॉशरूम भी क्लीन है।
बस ये सब है, इतना बड़ा ड्रम दिया हुआ है पानी भर के, पता नहीं कौन डुबकी लगा गया इसमें। तो ये पूरा रूम है और सब बाहर जाती है एकदम बालकनी, और बालकनी से यहाँ पर ये पूरा बाहर अभी व्यू, अभी तो नहीं व्यू दिखेगा बट सुबह व्यू दिखाएंगे आपको। So guys that's it from the video. हमने कुछ आज 215 या 200 नहीं, हमने कुछ आज 225 किलोमीटर करे हैं फ्रॉम फागू, और हालत ख़राब हो गई है, बहुत ख़राब रोड थी। तो अब मैं आपको मिलता हूँ कल। So till then, ride hard, ride safe, see you tomorrow, bye bye.